तो लास्ट वीडियो में हमारी फाइट हुई एंडर ड्रैगन के साथ एंड एंजल के साथ मिलकर हमने एंडर ड्रैगन को हरा दिया। उसके बाद हम गए रेड डेथ ड्रैगन एक की तलाश में एंड वहां पर हमारी फाइट हुई फेरोज के साथ। एंड फेरोज को हराने के बाद हमें मिला रेड डेथ ड्रैगन का एग एंड इस एग को हमने हैच भी किया एंड इसको लेवल 100 पे भी लेके गए। एंड ये ड्रैगन ना बहुत ज़्यादा जाइंट था, इसकी तीन आंखें थी एंड बहुत ज़्यादा जो है डेंजरस था। एंड आप सभी को पता ही है लास्ट दो एपिसोड्स बचे हुए हैं इस सीरीज़ के एंड मुझे ना ये सीरीज़ खत्म होने से पहले इस वर्ल्ड में जितने भी dragons हैं सभी को हैच करना है एंड ड्रैगन किंग बनना है। एक भी dragons को मैं छोड़ना नहीं चाहता। तो देखते हैं आज के वीडियो में जो है हमें कितने ड्रैगन मिलते हैं एंड उनको हम हैच करके लेवल 100 पे लेके जा सकते हैं। इसके साथ ही हमारी एक बॉस फाइट भी होने वाली है जो कि ना काफ़ी ज़्यादा जो है खतरनाक होने वाली है, तो उसको भी मिस मत करना। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर से करना। ऑलराइट गेमर्स, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Dragon vs Vikings में। एंड हाँ, ये मैं ही हूँ भाई, मेरे कपड़े चेंज देख के भाई मुझे कोई और मत समझ लेना। ये है हमारी new skin the new P1। तो ये है हमारी न्यू स्किन एंड बैक से अगर आप देखोगे तो आपको सेम सेम ही लगेगी, बट अगर आप फ्रंट से देखोगे ना तो हेयर स्टाइल हमारी चेंज हो चुकी है भाई। हाथ में आप देखो तो हमारे पास एकदम शेडो वाला लुक आ रहा है, जैसा शेडो का कलर है ना, हम सेम मैच हो रहे हैं शेडो के साथ। एंड इसीलिए जो है मैं शेडो का भी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यार शेडो और हम बिल्कुल सेम मैचिंग मैचिंग लग रहे हैं। एंड यहाँ पर ना मैंने दीवार भी बना ली है अपने कासल के गेट के यहाँ पे एंड आधी ही बनी है भाई, बहुत मेहनत लग रही है इस दीवार को बनाने में, थोड़ी थोड़ी करते मैं बना रहा हूँ। बट टारगेट ये है कि यार 1000 डे जो लास्ट एपिसोड होगा नेक्स्ट वाला, उससे पहले मैं बना लूँ इस दीवार को। एंड भाई चीन की दीवार वाली फीलिंग आ रही है, बन ही नहीं रही है यार, बहुत मेहनत लग रही है भाई ब्लॉक्स इकट्ठा करने में। एंड अभी मैं बताता हूँ आप लोगों को शेडो के साथ मेरी स्किन मैच। एंड ऐसा लग रहा है कि यार शेडो और हम दोनों मतलब एकदम एक दूसरे के लिए बने। तो यहाँ से अगर आप देखोगे ना फ्रंट में देखो आप भाई एकदम मतलब सेम कलर लग रहा है, हमारी जो आंखें हो गई, हमारा हाथ हो गया एंड बिल्कुल भाई ज़बरदस्त वाला लुक आ रहा है। मेरे को यार काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके साथ में एक सेल्फी खींच लेते हैं एंड then जो है बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। एंड आप लोग बताना कि यार ये स्किन कैसी लग रही है। वैसे आप सबने बता तो दिया है बट शेडो के साथ देखो आप, अब बताना ये स्किन कैसी लग रही है। भाई मुझे तो बहुत ज़बरदस्त लगी है एंड मुझे लग रहा है कि यार शेडो हमारा जो है मेन ड्रैगन हो चुका है। ओके, तो शेडो को ले लेते हैं अपने ऑर्ब के अंदर एंड अभी इसका ज़्यादा कुछ काम नहीं है, बाद में देखेंगे। एंड यहाँ पे दीवार का काम मुझे करना है, I know भाई बहुत टाइम लगने वाला है बट नेक्स्ट वीडियो से पहले मैं इसको कंप्लीट कर दूंगा। एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है, वैसे लुक अभी भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, पूरी बन जाएगी तो बहुत ज़बरदस्त लगेगा।
एंड ये है हमारा बीकन। एंड वैसे जो है इस थाउजेंड डेज मतलब मैंने बोला है बट नॉर्मल वीडियोज़ है ये, तीन सौ दिन के बाद जो है मैंने नॉर्मल बनाना स्टार्ट कर दिया था इसको। तो अभी हमारे पास आपको याद होगा कि डेथ ग्रिपर जो है एक पड़ा हुआ है, इसको करते हैं हैच। एंड ओके ये मेल है तो इसका नाम मैं रखने वाला हूँ डेथ रख लेते हैं, क्योंकि काल जो है हमने रेड डेथ का रख लिया था। तो ये हमारा डेथ ड्रैगन। एंड भाई कितना ज़बरदस्त है ये। हाँ इसका मुंह देखो भाई, लेवल वन पे भी इसका मुंह कैसा लग रहा है यार, अपने शरीर से तो इसका मुंह बड़ा है, इसके दांत कैसे निकल रहे हैं आगे। भाई ये लेवल हंड्रेड पे बहुत ज़्यादा खतरनाक लगने वाला है। एंड इसकी पूंछ भाई, इसकी पूंछ में ऐसा लग रहा है कोई, हाँ मैं भूल गया हूँ यार, मैंने how to train your dragons देख लिए मूवीज़, बट बहुत टाइम हो गया उनको देखे हुए, तो यार मुझे याद भी नहीं है ज़्यादातर dragons. तो मेन मेन dragons याद है, बाकी ये तो मुझे याद नहीं है। बट ऐसा लग रहा है इसकी पूंछ में कुछ ना कुछ तो है भाई। तो आप लोग बताना कि यार क्यों कर रहा है ये अपनी पूंछ को ऐसे। तो अभी एक काम करते हैं, इसको खिलाते हैं ड्रैगन ट्रीट एंड लेके चलते हैं लेवल हंड्रेड के ऊपर। एंड लेट्स सी कि लेवल हंड्रेड पे ये कैसा लगने वाला है। मुझे लग रहा है कि यार बहुत ज़्यादा जो है ज़बरदस्त लगेगा ये। एंड इसी के साथ हमारा डेथ ग्रिपर आ चुका है लेवल हंड्रेड पर। एंड लुक एट हिम भाई, ऐसा लगा वेनम वाली फीलिंग आ रही है यार। बस इसके दांत थोड़े से बड़े, बाकी मुंह तो इसका बिल्कुल वेनम जैसा लग रहा था मुझे। हाँ यहाँ से देखो भाई इसको, भाई इसकी आंखें ना कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त है। नहीं यार वेनम, हाँ यार वेनम जैसा ही लग रहा है। बट एंड इसकी पूंछ ये देखो भाई, पूंछ उतनी बड़ी हो गई है एंड अभी भी उसको हिला ही रहा है। आ, बहुत ज़बरदस्त लग रहा है यार इसके ऊपर बैठ के, ऐसा लग रहा है हमारे ऊपर कोई एंटीना लगा हुआ है या फिर छाया करने के लिए बना हुआ है। बट काफ़ी अच्छा लग रहा है ये, काफ़ी मस्त लग रहा है। तो इसको राइड करके देखते हैं। एंड भाई ये ड्रैगन बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यार। एंड नाइट में तो और भी खतरनाक लग रहा है, रेड कलर इसका, उसके ऊपर से इसके दांत एंड इसका मुंह तो भाई खतरनाक है ही। सो नाइट होने वाली है, मॉर्निंग होते ही हम निकलेंगे dragons की तलाश में, क्योंकि अभी भी इस वर्ल्ड में बहुत सारे dragons हैं एंड उनको मैं धीरे धीरे ढूंढने वाला हूँ। मैंने लिख रखे हैं सारे नाम की कौन कौन से ड्रैगन बचे हुए हैं, एक भी ड्रैगन नहीं छोड़ूंगा भाई, सभी को जो है हम हैच करेंगे एंड लेवल हंड्रेड पे लेके जाएंगे। तो अभी तो एक बार सो जाते हैं एंड मॉर्निंग होते ही यहाँ से निकल जाएंगे हम। ओके सो मॉर्निंग हो चुकी है एंड अभी हम चलते हैं जल्दी से जो है dragons की तलाश में, ड्रैगन एक्स की तलाश में। एंड ये सारे dragons हमें अलग अलग बायोम्स में मिलेंगे, तो बहुत सारे बायोम्स भटकने पड़ेंगे हमें। एंड हो सकता है हमारी किसी न किसी के साथ फाइट भी हो जाए, पंगा भी हो जाए। तो चलते हैं जल्दी यहाँ से एंड लेट्स सी कि कौन से ड्रैगन हमें कहाँ पर मिलते हैं। ओके सो अभी मैं हूँ प्लेन्स बायोम में एंड यहाँ पर मुझे मिला है आर्क एंजल का एग। एंड ये ना नेस्ट जो है ड्रैगन का हवा में है।
तो हमें फर्स्ट ड्रैगन तो मिल चुका है एंड अभी एक काम करते हैं, थोड़ा बहुत और घूमते हैं एंड उसके बाद जो है मुझे ओशन में भी जाना है क्योंकि दो ड्रैगन एग हमें मिलेंगे ओशन के अंदर एंड वो हमें ढूंढने हैं कुछ भी करके। ओके तो मैं जा रहा था ओशन की तरफ एंड यहाँ पर रास्ते में ही मुझे दिखा सिल्वर ड्रैगन एंड ये ना थोड़ा सा टाइगर जैसा दिख रहा है बट ये टाइगर नहीं है क्योंकि ये ना वेजिटेरियन होते हैं एंड यहाँ पर इसका नेस्ट भी दिख गया है मुझे। तो जल्दी से यहाँ पे इस ड्रैगन का एग लेते हैं एंड ये ना जंगल के किंग होते हैं तो ज़्यादा खतरनाक नहीं होते हैं वैसे तो, बट ड्रैगन एग हमें मिल चुका है। हाँ, वेजिटेरियन है तो क्या ही खतरनाक होंगे, मतलब नॉर्मली है। तो ठीक है, यहाँ से निकलते हैं एंड लेट्स सी कि नेक्स्ट ड्रैगन एग हमें कौन सा मिलता है एंड कहाँ पर मिलता है। सो फाइनली हम आ चुके हैं ओशन के अंदर एंड आपको याद होगा कि यहीं पर हमें विल्डर बीस्ट भी मिला था। एंड वेट, यहाँ पर एक घर दिख रहा है मुझे, तो यहीं पे उतर जाते हैं। आ, फिर से क्रैश लैंडिंग हो गई एंड यहाँ पर मुझे एक एक दिख रहा है। वेट, आ, ये शायद से पहले हमारे पास नहीं था यार, अजीब सा ड्रैगन एग है। आ, मुझे तो यार इसकी पूंछ देखने में मज़ा आता है भाई, अपने पीछे किस तरह से खड़ी रहती है, एकदम मस्त राजा वाली फीलिंग आती है। तो इसको तो मैंने और के अंदर ले लिया है एंड अभी निकालते। ओके, सी शोकर एग है ये। तो ये ड्रैगन हमने देखा था पहले भी बट इसका एग हमें नहीं मिला था, तो फाइनली एग मिल चुका है एंड अभी हमें एक ड्रैगन एग और चाहिए जो मिलेगा हमें ओशन के अंदर। बट पहले मैं ना ये घर देख लेता हूँ, इसके अंदर हो सकता है हमें कुछ मिल जाए। तो ये है यहाँ से ऊपर जाने का रास्ता एंड एक नीचे जाने का भी रास्ता है जो डंजन में जाता होगा। एंड यहाँ पर चेस्ट के अंदर कुछ लेगीज हैं तो इनको रख लें, क्या क्या काम की तो नहीं है यार, डाइड हैं बट ठीक है रख लेते हैं, लेदर की हैं बट काम आ जाए क्या पता कहीं। बोन्स ले लेता हूँ मैं भाई, जितने भी मिले सारे ज़रूरी है हमारे लिए। तो यही सारी चीज़ें हैं, तो निकलते हैं यहाँ से। इस घर में मुझे और तो कुछ लग नहीं रहा है आ, मिलने लायक। तो यार मुझे यहाँ पर ओशन टेम्पल दिखा है एंड यहीं पर जो है एक ड्रैगन का एग भी है। तो ये कौन सा है, हाइड्रोप्टेरा। ओके, तो ये ड्रैगन हमारे पास नहीं था पहले। तो हमारे जो दो ओशन dragons थे जिनकी मुझे तलाश थी, दोनों हमें मिल चुके हैं एंड अभी ना मेरे हिसाब से तो यहाँ से निकल चलते हैं। ओके, तो फाइनली मैं आ चुका हूँ घर पर वापस एंड हमें जो है टोटल चार ड्रैगन के एग मिले। अभी भी बहुत सारे ड्रैगन एग बचे हुए हैं बट घर पास में ही था ओशन के, तो मुझे लगा कि यार इनको एक बार हैच कर लेते हैं। उसके बाद हम एक बार फिर से जाएंगे ड्रैगन एग की तलाश में एंड एक ड्रैगन एग जो है बहुत खतरनाक मॉब के पास है, तो वहाँ पर भी हम जाने वाले हैं। बट पहले जो है इनको लगा देते हैं इंक्यूबेट होने के लिए एंड देन करते हैं इनको हैच एंड लेट्स सी कि ये सारे ड्रैगन कैसे दिखते हैं। तो पहले तो यहाँ पर ओके आर आर्केंजल तो लावा का नहीं है, शीश होकर भी नहीं लग रहा है मुझे एंड ये तो हो ही नहीं सकता भाई, आइस का ही होना चाहिए, कलर देख के पता चल रहा है। तो सिर्फ सिल्वा बचा है। ओके, तो ये जो लावा इंक्यूबेटर पे हो जाएगा इंक्यूबेट, बाकी तीनों जो है आइस पे होंगे। तो सारे dragons को करते हैं इंक्यूबेट एंड uh, मेरे पास डुप्लीकेट dragons भी तीन पड़े हुए हैं, तो इनको ना सबसे लास्ट में जो है हैच कर देंगे। अभी एक काम करता हूँ मैं, वाटर एंड लावा भर देता हूँ दोनों इंक्यूबेटर के अंदर।
बहुत देर हो चुकी है तो मेरे हिसाब से जो है सारे एग्स इंक्यूबेट हो गए हैं। हाँ, सारे तो नहीं, जो दो मैंने लगाए थे हाइड्रोप्टेरा एंड सिल्वा, दोनों हो चुके हैं इंक्यूबेट। लावा के अंदर अब दोनों में से एक भी नहीं होगा, तो एक काम करते हैं सी शोकर को लगा देते हैं आइस के अंदर, आइस इंक्यूबेटर के अंदर, एंड आर्क एंजल को थोड़ी देर बाद में जो है इंक्यूबेट कर देंगे। तो अभी करते हैं हम हैच हाइड्रोप्टेरा को, एंड मेल है तो इसका नाम मैं रखने वाला हूँ ब्लू, क्योंकि ये ब्लू कलर का होने वाला है पूरा। करते हैं इसको हैच एंड यस भाई इसका कलर ना पानी के जैसा है, एकदम लाइट ब्लू टाइप का। तो भाई कितनी स्पीड है यार इसकी, पता नहीं। आ, एक तो ये ओके, मैं इसके ऊपर स्टिक के साथ राइट क्लिक कर रहा हूँ, बट पता नहीं ये बैठ रहा है उठ रहा है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तो फिश खाता है ये, फिश तो मैंने खिला दी है। एंड अभी ना जल्दी इसको खिलाते हैं ड्रैगन ट्रीट्स एंड लेकर चलते हैं लेवल हंड्रेड पे एंड लेट्स सी कि कैसा लगता है ये लेवल हंड्रेड पे। सो, ये हो गया हमारा ब्लू लेवल हंड्रेड पे इसी के साथ। एंड लास्ट एक ड्रैगन ट्रीट और खिलानी है। एंड इसकी साइज ना बहुत ज़्यादा छोटी है एंड ऐसा लग रहा है इसके पैर ही नहीं है, क्योंकि यार ये वाटर का ड्रैगन है ना शायद, इसलिए तो पानी में अच्छे से फास्ट से तैरता होगा ये। तो ना ना तो ये बैठ रहा है ना उठ रहा है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। एंड इसके ऊपर बैठना भी बहुत ज़्यादा जो है मुझे अजीब सा लग रहा है, क्योंकि यार ये भाई उठ ही नहीं रहा है ज़मीन से यार। तो उड़ता होगा या नहीं होगा आई डोंट नो, क्योंकि पहले देखा ही नहीं है मैंने इस ड्रैगन को। तो अभी एक काम करते हैं, हाँ कैसा लग रहा हूँ यार मैं। एंड इसका मुंह तो भाई एकदम छोटे छोटे से दांत है, वो पानी में मॉन्स्टर्स होते हैं ना उनके जैसे। एंड उड़ रहा है भाई ये, पंख नहीं हिला रहा है यार, बिना पंख हिलाए। ओके अब हिलाए इसने, आगे जा रहे हो भाई, इसकी स्पीड कितनी ज़्यादा फास्ट है, ऐसा लग रहा है इसके नाइट्रो लगा हुआ है। जैसे ही उड़ना स्टार्ट किया भाई सुपर फास्ट स्पीड में। तो यार काफ़ी अच्छा ड्रैगन है अगर हमें ट्रैवल करना है कहीं पे। एंड दिखने में भी काफ़ी शानदार है यार, बहुत मस्त लग रहा है। कलरिंग कितनी शानदार है यार इसकी भाई, बहुत प्यारा ड्रैगन है यार। ब्लू की जगह हम इसका नाम वाटर वाटर ऐसा भी रख सकते थे, बट ब्लू भी काफ़ी अच्छा नाम है वैसे। आ, नहीं फिर से डैमेज, बट काफ़ी कम डैमेज मिला है तो ठीक है। एंड या नींद आ गई क्या? नहीं आई है। हाँ तो ठीक है, पानी के अंदर भी इसको बाद में देखेंगे कि यार कैसा उड़ता है ये, हाँ कैसा तैरता है, पानी के अंदर उड़ता नहीं है भाई यार। एक तो उड़ते उड़ते ड्रैगन बोलते बोलते भाई भूल जाता हूँ मैं, तैरते भी है ड्रैगन। अब बारी है सिल्वा को हैच करने की, एंड ये फीमेल है तो इसका मैं नाम रखने वाला हूँ सिल्वा, क्योंकि भाई दोनों पे सेट हो जाता है मेल एंड फीमेल, एंड पता भी चलेगा कौन सा ड्रैगन है। एंड भाई ये कितना ज़्यादा छोटा है यार, दिख ही नहीं रहा है, इतना छोटा है। आ, ये तो वो टाइग्रिस ड्रैगन नहीं था टाइगर, वो तो अचानक से बड़ा हो गया था, बट ये भी लेवल वन पे बिल्कुल वैसा ही है। आ, जंगल में हमने जो ड्रैगन देखा था वो भी बहुत छोटा था, तो मुझे लग रहा है कि यार ज़्यादा इसकी हाइट बढ़ने वाली नहीं है, बट लेवल वन पे तो बहुत छोटा है यार, चींटी जैसा है बिल्कुल। तो इसको लेवल 25 पे लेके चलते हैं, वहाँ पे ना थोड़ा सा ग्रो होगा, एडल्ट होगा, तो हो सकता है वहाँ पे हमें थोड़ा सा सही से दिखने लग जाए ये। तो उसके बाद इसको हम लेवल 100 पे भी लेके जाएंगे। तो अभी ये आने वाला है लेवल 25 पे, हो चुका है 25 का। आ, ओके तो काफ़ी अब दिख तो रहा है कम से कम, इतना बड़ा नहीं हुआ है ड्रैगन जैसा, बट एंड ये ना वेजिटेरियन है भाई, एप्पल खा रहा है, कैरेट खा रहा है, सीड खा रहा है, तो ठीक है, सीड नहीं वीट खा रहा है। तो खिलाते हैं इसको खाना एंड लेके चलते हैं लेवल हंड्रेड पे। एंड ये हो गई हमारी सिल्वा लेवल हंड्रेड की। एंड हाइट इसकी ज़्यादा नहीं बढ़ी है, थोड़ा सा दूर चल के देखते हैं अभी। हाँ, बट फिर भी स्टिल काफ़ी अच्छा ड्रैगन है। एंड इसकी आंखें कितनी ज़्यादा गुस्से वाली है। वेजिटेरियन ड्रैगन है, इसको देख के मतलब गलत मत समझना कि यार ये बहुत खतरनाक होगा। वेजिटेरियन है, कलर भी उसका ऐसा ही है, थोड़ा बहुत नेचर टाइप का। एंड काफ़ी अच्छा ड्रैगन है, टाइगर जैसा ही है थोड़ा बहुत, आ, शेर बोल सकते हो आप, वो टाइगर है तो ये लॉयन है, उस टाइप का है थोड़ा बहुत। हाँ, चाल भी उसकी ऐसी है। तो इसको उड़ाते हैं। एंड वैसे ड्रैगन काफ़ी अच्छा है यार, हाँ, थोड़ा सा छोटा है यार, हाइट इतनी ज़्यादा नहीं है। एंड एबिलिटी थोड़ी सी इसकी अलग टाइप की यार, फायर बॉल्स नहीं छोड़ रहा है ये, ऐसा लग रहा है फायर के करंट छोड़ रहा है, दूर जाके ही एकदम से ब्लास्ट हो रहा है। हाँ ये देखो भाई काफ़ी अच्छा है यार ड्रैगन तो वैसे मुझे मस्त लगा है। तो चलते हैं, ये ड्रैगन हो चुका है। नेक्स्ट ड्रैगन देखते हैं कि हमारा जो है सी शोकर जो है इंक्यूबेट हुआ है या नहीं। ओके, तो अभी हैच करते हैं सी शोकर को, मेल है ये, तो इसका नाम हम सी रखने वाले हैं, हाँ, क्योंकि और कोई मुझे नाम सूझ नहीं रहा है। एंड इसके ना दो मुंह है, दो मुंह वाला ड्रैगन है। एंड ऐसा लग रहा है कि यार दो डॉल्फिन एक साथ चिपक गई हो, उस टाइप का लग रहा है ड्रैगन, बट काफ़ी अच्छा है यार, कलर काफ़ी अच्छा है इसका। तो इसको खिलाते हैं ड्रैगन ट्रीट्स एंड लेके चलते हैं लेवल हंड्रेड पे एंड देखते हैं कितना जाइंट होता है ये, बाकी दिखने वाला सेम है ये, तो देखते हैं। एंड ये हो गया हमारा सी लेवल हंड्रेड पे कंप्लीट। एंड काफ़ी ज़्यादा जाइंट हो गया यार, मुझे नहीं लगा था इतना जाइंट होगा, बट ठीक है, वैसे काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड इसको ना मुझे थोड़ा सा डाउट आ रहा है कि ये उड़ेगा भी या नहीं, क्योंकि ये भाई ब्लू तो काफ़ी फास्ट उड़ा था। एंड ये आ, बैठा कैसा हूँ, ऐसा लग रहा है कि यार गर्दन के बीच में से नीचे गिर जाऊंगा, बट कलर काफ़ी अच्छा है इस ड्रैगन का, ये तो बोलना पड़ेगा। एंड अभी देखते हैं इसको उड़ा कर। एंड वेट, ये उड़ ही नहीं रहा है यार, हाँ चल रहा है ऐसा रेंग रहा हो जैसे, बट उड़ ही नहीं रहा है, बस जंप कर रहा है ये। तो शायद से पानी में तैरता होगा ये, तो ठीक है, पानी में अब कौन जाएगा बाद में देखेंगे, अगर हम कभी पानी में जाएंगे तो। आ, यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है फंस गया था ये, तो बाद में देखेंगे इसको। एंड वैसे ड्रैगन अच्छा है एंड पावर इसके पास वही है, फायर एंड फायर बॉल्स दोनों। तो देखते हैं आर्क एंजल एक इंक्यूबेट ओके हो चुका है, तो अभी करते हैं इसको हैच एंड लेट्स सी कि यार ये ड्रैगन कैसा है, क्योंकि इसका नाम ना थोड़ा सा एंजल टाइप का लग रहा है। तो यहाँ पर मुझे डाउट हो रहा है कि यार भाई एंजल को बीट ना कर दे ये क्यूटनेस में। एंड ये भी फीमेल ही है, तो इसका मैं नाम रख रहा हूँ परी, क्योंकि एंजल हमारे पास पहले ही है द लाइट फ्यूरी। तो ये हो गई हमारी परी। एंड भाई कितनी फास्ट है यार ये, रुक जा भाई, कहाँ जाना है? आ, तो भाई बहुत छोटी है यार, बहुत ज़्यादा छोटी है, सही से दिख भी नहीं रही है। एंड भाई इसके नखरे देखो, golden apple and golden carrot खाना है। ओके उतनी क्यूट तो नहीं है एंजल जितनी, बट ये ना थोड़ी बहुत इसका लग रहा है मुझे सर पे बना हुआ है ना, तो परी जैसी, इसीलिए ये एंजल। तो इसको ना खाना खिलाते हैं, सही से नहीं दिख रही है अभी तो, लेवल हंड्रेड पे जाएगी तभी पता चलेगा कि यार ये कैसी है। 98, 99 एंड ये हो गई परी लेवल 100 की। एंड अब देखते हैं कि ये कैसी है। एंड लेवल 100 पे आ गई, बट नखरे वही है, गोल्डन एप्पल एंड कैरेट खाना है। एंड ये देखो भाई, मतलब लुक में तो हमारी एंजल के आसपास भी नहीं है, बट यहाँ पर अगर आप देखो ना, इसके सिर पे बना हुआ है परी वाला एकदम चक्र, एंड पूरी ना ये गोल्ड की है, इसीलिए शायद ये आर्क एंजल इसका नाम है। एंड भाई है तो काफ़ी ज़बरदस्त यार। एंड इसके ऊपर बैठ जाते हैं एक बार तो, एंड ऐसा लग रहा सोने के ऊपर बैठा हुआ है भाई, पूरी सोने से लदी हुई है। एंड फेस देखो भाई, कितनी स्माइली वाली फेस है यार, एकदम मस्त हंस रही है। एंड काफ़ी अच्छी ड्रैगन है यार। तो इसको आ, चाल तो भाई एकदम परियों वाली है, हाइट ज़्यादा नहीं है। एंड अगर आप देखो तो वो किंग नहीं था हमारे पास, the night bringer, yes night bringer dragon, उस टाइप का अगर आप देखो तो गोल्ड एकदम सना हुआ, तो मुझे लग रहा है कि यार ये उसी की बेटी तो नहीं है कहीं भाई। तो इसी के साथ जो चार ड्रैगन एक्स हम लेकर आए थे, चारों जो है हमने हैच कर दिए हैं एंड लेवल हंड्रेड पे भी लेके चले गए हैं चारों dragons को। तो ये है हमारे वो चारों dragons. अभी ना हमें क्या करना है, अभी हमें जाना है एक ऐसे ड्रैगन की तलाश में जो कि हमें मिलेगा एक बॉस फाइट के बाद। तो लेट्स सी कि वो बॉस हमें कहाँ मिलता है एंड कैसा होने वाला है। तो वो ड्रैगन कैसा होगा, क्योंकि अगर बॉस के वहाँ पर मिल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा जो है खतरनाक ही होगा। तो मैं करता हूँ तैयारी एंड देन यहाँ से हम निकलते हैं। ओके, तो इस फाइट में भी हम हमारी ड्रैगन आर्मी का यूज करने वाले हैं। एंड सबसे पहले लेते हैं टाइगर को, उसके बाद हम एक काम करते हैं मॉन्स्टर्स नाइटमेयर को भी ले लेते हैं, क्योंकि इसका नाम हमने अभी तक यूज नहीं किया है। एंड हाँ, ड्रैक हमारा फर्स्ट ड्रैगन है यार, इसको यूज करना तो बनता है। उसके बाद हो गया मिथ, बहुत डेंजरस ड्रैगन, एंड हल्क, इसको तो भाई आप सब जानते ही हो कितना ज़्यादा जो है खतरनाक ड्रैगन है ये। एंड हल्क का डैमेज ना सबसे ज़्यादा खतरनाक है। तो इधर से अगर मैं देखूँ तो नहीं यार, ज़रूरत से ज़्यादा ड्रैगन ले जाएंगे तो भी ना कचरा हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, बहुत है, एंड किंग को लेके चलते हैं कि लास्ट टाइम ना किंग को हम यूज़ नहीं कर पाए थे, फंस गया था जब हमारी फाइट जो है सन किंग से हुई थी, बाराको द सन चीफ से। ओके, सन किंग नहीं, सन चीफ। तो आज ना हम इन छह dragons का यूज़ करने वाले हैं एंड देखते हैं कि यार वो जो बॉस बैटल है ना, वो बॉस कितना ज़्यादा जो है पावरफुल है। तो यहाँ पे मैंने फालतू की चीज़ें सारी रख दी है, स्टिक ले लेते हैं थोड़ी बहुत और खाने के लिए, ज़्यादा हो गई तो एक काम करते हैं ना, यहीं पे रख देते हैं एक्स्ट्रा को। एंड अभी ना निकलते हैं यहाँ से। एंड यहाँ पे मैं जाने वाला हूँ, एक काम करते हैं मिड ड्रैगन को लेते हैं एंड उसके साथ चलते हैं।
एंड जैसा कि आप देख ही सकते हो मिड ड्रैगन जो है कितना ज़्यादा जो है खतरनाक है, इसका लुक कितना ज़बरदस्त है। एंड हमने इसको ज़्यादा यूज़ किया ही नहीं यार अभी तक, तो आज हम इसको यूज़ करने वाले हैं। एंड लेट्स सी एंड कितना ज़्यादा जो है डेंजरस लग रहा है ये। तो अभी चलते हैं, ढूंढते हैं उस बॉस को एंड मारते हैं उसको एंड अपना ड्रैगन एग लेकर आते हैं। ओके, तो थोड़ा सा भटकने के बाद फाइनली मुझे जो है वो स्ट्रक्चर बिल्डिंग दिख गई है जहां पे बैठा हुआ है वो बॉस। अब इसका नाम मुझे नहीं पता क्योंकि हेल्थ बार में भी जो है क्वेश्चन मार्क से आ रहे हैं यार, पता नहीं इसका क्या नाम है। पास जाएंगे तो पता चलेगा। तो dragons मैंने सारे ले लिए एंड यहाँ से हम या तो ड्रैगन को उड़ा के जा सकते हैं, बट नहीं, अभी मैं ड्रैगन का यूज़ नहीं करने वाला। तो हम यूज़ करेंगे अपने लॉन्ग शॉट का। तो देखते हैं यहाँ से जो है कनेक्ट होता है या नहीं, नहीं हुआ है। तो एक काम करते हैं, पास वाले पहाड़ पे चलते हैं। ओके, जंप से ही पहुंच गया यार मैं, मुझे लगा जंप करूंगा एंड फिर हुक करूंगा, बट कोई दिक्कत नहीं है। आ, वैसे यहाँ पे नाइट भी होने वाली है, तो नाइट में फाइट नहीं करते हैं क्योंकि नाइट में फाइट करेंगे दूसरे मॉब्स भी स्पॉन हो जाएंगे। तो एक काम करते हैं, लगाते हैं यहाँ पर बेड एंड फिर जो है यहीं पर सो जाते हैं। ओके, तो मॉर्निंग हो चुकी है and here we go, let's start the fight. Okay, तो हल्क आ चुका है फाइट में एंड भाई ये क्या था? ओके, इसका नाम लिच है एंड इसको मैंने डैमेज दिया, बट शायद से ये ना उसकी हेल्थ को रीजनरेट कर रहा। मर तू, मर गया ये। आ, यहाँ पर ओके, ये मुझे कुछ अजीब सा दिख रहा है, इसको तोड़ना पड़ेगा हमें। लिच का शायद कोई पावर का होगा ये। ओके, इसको तोड़ दिया है, अब मारते हैं इसको।
भाई लिच की हेल्थ बहुत फास्ट गई, शायद से हल्क ने इसको मारा एंड ये गई लिच।
सो, हमें ना एडवांसमेंट मिली है, व्हाट इज डेड में स्टिल येट डाई। ओके, जो मर चुका है वो फिर से मर सकता है यार। ओके, तो लिच ना पहले से डेड थी, बट dragons ने हमारा काफ़ी साथ दिया क्योंकि लिच की ना हेल्थ जो है रीजनरेट हो रही थी एंड हल्क ने जो उसको डैमेज दिया ना सबसे लास्ट में। तो सारे dragons को ले लेते हैं वापस। एंड किंग ना मेरे इन्वेंट्री में ही रह गया भाई, किंग का आज भी यूज़ नहीं हुआ, लास्ट टाइम भी नहीं हो पाया था भाई। किंग ना मतलब ऐसा लग रहा है फाइट में जाना ही नहीं चाहता है। चलो कोई नहीं, यहाँ पे हमें कर्स्ड बोन मिला, एन्चेंटेड बुक मिली है एंड चेस्ट के अंदर देखते हैं। ओके, एक ना यहाँ पे स्वॉर्ड है, कुछ डायमंड्स है, यहाँ पे एक ग्लव है, स्पाइक ग्लव, इसका तो क्या ही करेंगे। एंड यहाँ पे जिपल बैक एग। ओके, तो ये वो ड्रैगन है जिस पे इसने कब्जा कर रखा था लिच ने, तो इसको हमने ले लिया। एंड स्पाइक ग्लव काफ़ी ज़्यादा मतलब डेंजरस लग रहे हैं यार, वुल्वरिन वाली फीलिंग आ रही है, बट ठीक है हमारा काम हो गया। तो अभी निकलते हैं यहाँ से एंड चलते हैं सीधा घर।
और घर जाने के लिए ना मैं यूज़ कर रहा हूँ ड्रैग का, क्योंकि यार ड्रैग को मैं बहुत कम यूज़ करता हूँ। तो आज हम करते हैं अपने फर्स्ट ड्रैगन को यूज़। एंड भाई कितना ज़्यादा जंपिंग जंपिंग करा रहा है यार, मतलब इसकी पीठ पे ऐसा लग रहा है मतलब गद्दे लगे हुए हैं, एकदम ऊपर नीचे कूद रहा हूँ मैं। एंड ये देखो भाई एडवेंचर हो रहा है मेरे साथ। चलो कोई नहीं, चलते हैं घर। सो मस्त जंपिंग जंपिंग करते हुए आ चुका हूँ मैं अपने घर ड्रैग के साथ। एंड ड्रैग ने भाई बहुत कूदाया मुझे अपनी पीठ पर, बट काफ़ी मज़े आए इसको राइड करके। एंड हमारा फर्स्ट ड्रैगन भी है तो काफ़ी अच्छा लगा। एंड एक काम करते हैं, ड्रैग को लेते हैं ऑर्ब के अंदर। एंड जितने भी dragons हम लेके गए थे सभी को रख देते हैं पेडेस्टल पर। किंग का कोई यूज़ नहीं हुआ, बट चलो कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम यूज़ करेंगे। एंड uh, जो हम जिपल बैक ड्रैगन हमें मिला था ड्रैगन एग, उसको लगा देते हैं इंक्यूबेट होने के लिए। एंड लेट्स सी कि यार वो आखिर ड्रैगन है कैसा। काफ़ी देर हो चुकी है, शायद से हमारा एक इंक्यूबेट ओके हो चुका है इंक्यूबेट। एंड लेट्स सी कि यार ये ड्रैगन है कैसा। तो मैंने इसका फोटो भी देखा था कि यार ये कैसा लगने वाला है, तो भाई इसका हम नाम रख सकते हैं सही से। तो इसको करते हैं हैच। एंड नाइट भी होने वाली बहुत जल्दी। तो ये है मेल एंड इसका मैं नाम रखने वाला हूँ स्नेक, क्योंकि यार ये सांप जैसा होने वाला है, दो मुंह वाला सांप। तो आप देखना बहुत ज़्यादा जो है डरावना ड्रैगन है, बहुत ज़्यादा डेंजरस है। एंड ये देखो भाई पूरा ना ग्रीन कलर का ड्रैगन है एंड इसके दो दो मुंह है एंड दोनों ही भाई बहुत ज़्यादा डरावने। लेवल वन का ड्रैगन है अभी ये, तो लेवल हंड्रेड पे जाएगा तो कैसा लगने वाला है, बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो देखते हैं, खिलाते हैं इसको ड्रैगन ट्रीट्स एंड लेके चलते हैं लेवल हंड्रेड पर। डर लग रहा है इससे कहीं काट ना ले, बट पहले इसको खाना खिला देते हैं ताकि खुश हो जाए। एंड दोनों मुंह से इसने खाना खा लिया यार, बहुत क्यूट लग रहा था ये। ओके तो हमारे पास ना बहुत कम जो है ड्रैगन ट्रीट्स बची हुई है अब। तो एक काम कर सकते हैं, थोड़ी बहुत ही और ज़रूरत पड़ेगी, इसका काम तो हो जाएगा। तो हमारे पास अभी रो मीट पड़ी हुई है तो बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी ना इसको खिलाते हैं जल्दी से dragon treats and let's see कि यार ये लेवल हंड्रेड पर कैसा लगने वाला है। सो, इसी के साथ हमारा स्नैक आ चुका है लेवल हंड्रेड पर। एंड लुक एट हिम भाई, कितना ज़्यादा जो है जॉइंट हो गया है। एंड इसके दोनों मुंह देखो भाई, बहुत ज़्यादा डरावने। एंड जीप तो इसके बाहर ही रह रही है। एंड इसका कलर कैसा चेंज हो गया ना, पहले तो ग्रीन था बट अब कलरफुल हो गया है। एंड इसकी पूंछ देखो भाई, दोनों ऐसा लग रहा है कंपटीशन चल रहा है दोनों मुंह के अंदर, दोनों की एक एक पूंछ भी है मुंह के साथ। तो भाई कंपटीशन कर रहे हैं ये, बट काफ़ी अच्छा ड्रैगन है। एंड इसको राइड करते हैं भाई, कैसा लग रहा है यार, बहुत अजीब लग रहा है मुझे। बट ये ना हमारा सेकंड दो मुंह वाला ड्रैगन हो गया। फर्स्ट तो आपको पता है आज ही हमने जो है हैच किया था सी ड्रैगन, सी शोकर, अच्छा हाँ सी शोकर नाम था उसका। तो ओके आ, ये भी ना मुझे जंपिंग जंपिंग ही करा रहा है। एंड इसके ना पंख बहुत प्यारे हैं यार, बहुत प्यारे हैं। एंड डेंजरस तो बहुत है इसके भाई, आगे गर्दन है देखो दोनों, कितनी ज़्यादा लंबी गर्दन है यार। मुझे ना दूर से ही थोड़ा सा कट what लेना पड़ेगा, बाकी कहीं पेड़ वेड़ के टकरा जाएंगे ये। बहुत लंबी गर्दन है यार इनकी। एंड अगर आप परछाई में देखो ना कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है ये ड्रैगन।
डरावना भी बहुत है, ये तो बोलना पड़ेगा। ओके, तो अब टाइम है आज के सारे dragons को देखने का। एंड ये है हमारा सबसे फर्स्ट ड्रैगन ब्लू। तो इसको हमने जो भाई ओके आ, अभी भी ये उड़ना नहीं छोड़ रहा है यार, इसके ना राइड बहुत फास्ट है, बहुत फास्ट उड़ता है ये। एंड ये हमारा डेथ द डेथ ग्रिपर, भाई इसको भी हमने यूज़ किया था। एंड ये ना बहुत ज़्यादा डरावना है। एंड ये रही हमारी परी द गोल्डन परी, इसका नाम गोल्डन परी रखना था यार, पूरी गोल्ड की है एंड खाती भी गोल्ड ही है भाई। मेरे पास भाई इतने नखरे उठाने के पैसे नहीं है, गोल्ड बहुत कम है मेरे पास। एंड इसको ना एक काम करते हैं, बिठा देते हैं भाई, ये पता नहीं कहाँ कहाँ टकरा रहा है ब्लू। तो ये है हमारा स्नैक ड्रैगन एंड बहुत ज़्यादा डरावना है ये, बहुत ज़्यादा डरावना है। कलरफुल है बट उतना ही ज़्यादा डरावना है। एंड कंपटीशन चल रहा है इसकी पूंछ के साथ, पता नहीं दोनों आपस में भाई घुमा ही रहे हैं। एंड ये हमारा सेकंड दो मुंह वाला ड्रैगन जो है सी शोकर, इसका नाम हमने जो है सी रखा था। एंड ये उड़ता नहीं है यार, बहुत दुख की बात है। एंड ये है सिल्वा, तो ये है जंगल किंग सिल्वा एंड वेजिटेरियन है, इसके लुक पे मत जाना। एंड बहुत अच्छा ड्रैगन है, बहुत सही ड्रैगन है। एंड ये है हमारे सारे आज के ड्रैगन जो हमने हैच किए एंड लेवल 100 पे लेके गए। सो, आज के सारे dragons में से सबसे बेस्ट ड्रैगन आपको कौन सा लगा कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर से बताना। एंड हाँ, नेक्स्ट वीडियो से पहले जो है ये मैं दीवार पूरी कर दूंगा कंप्लीट। एंड नेक्स्ट वीडियो होने वाली है हमारे Dragon vs Vikings की लास्ट वीडियो। एंड काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दिखाया आपने इस सीरीज़ को, उसके लिए थैंक्स। एंड हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करिएगा। मिलता हूँ आप सबसे लास्ट वीडियो में इस Dragon vs Viking सीरीज़ की, तब तक के लिए गुड बाय।